जय श्री कृष्णा। आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Bindu home kitchen में। आज मैं आपके लिए Janmashtami स्पेशल mewa paag की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे mewa paag या फिर panchmewa paag भी बोलते हैं, क्योंकि ये पांच तरह के ड्राई फ्रूट्स के साथ बनता है। खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और यह कृष्ण भगवान का प्रिय भोग माना जाता है, क्योंकि उन्हें बहुत ज़्यादा प्रिय होता है, पसंद होता है। आप इसे Janmashtami व्रत में भी खा सकते हैं या किसी भी व्रत में इसे खा सकते हैं। तो आइए इसकी रेसिपी को देख लेते हैं। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा, बेल की घंटी को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो आइए mewa paag बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने गैस पे एक कढ़ाई रख ली है। इसमें दो तीन चम्मच की जितना देसी घी डाल देंगे और अब इसमें हम डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। तो जिसमें मैंने लिया है काजू और बादाम। तो ये सौ सौ ग्राम के जितना है, सौ ग्राम काजू और सौ ग्राम बादाम मैंने लिया है। थोड़ी देर इसे हम अच्छे से भूनेंगे। बादाम हल्के से फूल जाएंगे और जो काजू का कलर है वो थोड़ा सा गोल्डन हो जाएगा, तो उतना ही इसे हमें भूनना है। काजू और बादाम भून चुके हैं तो अब इसे हम निकाल लेंगे। Janmashtami के लिए धनिया पंजीरी की रेसिपी मैंने डाल रखी है, तो उसे भी आप देख सकते हैं। पंचामृत बनाने की रेसिपी भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। तो और भी कई तरह की व्रत में खाने वाली मिठाई और रेसिपी है जिसे कि आप व्रत में खा सकते हैं। काजू और बादाम भून चुके हैं और बचे हुए घी में हम डालेंगे मखाना। तो पचास ग्राम जितना मैंने मखाना लिया है, आप थोड़ा सा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो मखाने को भी हम अच्छे से भून लेंगे। तो बस थोड़ी देर में ही मखाने अच्छे से भून जाते हैं। यहाँ पे देखिए मखाने जो है क्रिस्पी फ्राई हो गए हैं। तो बस अब इसे हम निकालेंगे। तो सारे मखाने को मैंने यहाँ पे उसी प्लेट में निकाल लिया है जिसमें मैंने काजू और बादाम रखा है। अब कढ़ाई में एक चम्मच जितना देसी घी और डाल देंगे। साथ ही में डालेंगे थोड़ी सी किशमिश। किशमिश को भुनने में मात्र एक मिनट लगते हैं, ये अच्छे से फूल जाते हैं एक मिनट में ही। गैस की फ्लेम को लो रखेंगे किशमिश को फ्राई करते समय। अब इसी में हम डाल देंगे एक चम्मच जितना खरबूजे का बीज। थोड़ी देर भुनने के बाद इसे निकाल लेंगे और थोड़ा सा घी मेरा बचा हुआ है उसी में नारियल का बुरादा डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने घर पे ही नारियल का बुरादा तैयार किया है। नारियल को छोटे टुकड़ों में कट करके मिक्सर जार में डाल के उसे पीस लिया है। तो इस तरीके से आप ग्रेट करके भी ले सकते हैं। ग्राइंड करने से काम आसान हो जाता है, जल्दी हो जाता है। तो मैंने ग्राइंडिंग कर लिया था, दो मिनट तक इसे भून लिया है और अब इसे प्लेट में निकाल लिया है। तो यहाँ पे सारी जो ड्राई फ्रूट्स हैं ठंडी हो चुके हैं। तो अब इसे हम ग्राइंड करेंगे। तो पहले हम काजू बादाम को डाल के एक बार चला लेंगे। दरदरा सा ये पिस गया है। इसी में हम मखाने को डाल लेंगे। आप चाहे तो अलग-अलग भी इसे पीस सकते हैं। जार मेरा बड़ा है तो आसानी से ये सारे मखाने इसमें आ जाएंगे।
किशमिश और नारियल को हमें वापस से नहीं पीसना है, किशमिश को हम साबुत ही रखेंगे और नारियल तो पहले से पिसा हुआ ही है। तो यहाँ पे ये भी बढ़िया से पिस गया है। अब इसे हम डालेंगे थाली में और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स मैंने अलग रख लिया है जिसे हम Mewa paag के ऊपर में डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ड्राई फ्रूट्स का सारा पाउडर हमारा तैयार हो गया है। अब हम चाशनी बनाएंगे। चाशनी बनाने के लिए एक कटोरी जितना चीनी लेंगे, उसके साथ आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा हम इसमें पानी डाल देंगे तो जल्दी ही हमारी चाशनी बनकर तैयार हो जाएगी। यहाँ पे आधा कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने पानी लिया है। अब इसे हम चलाते रहेंगे और चाशनी तैयार करेंगे। बीच-बीच में चलाएंगे, कम आंच कर देंगे जिससे कि धीमी आंच पे ये चाशनी तैयार होगी। तब तक हम थाली की तैयारी कर लेते हैं। इसी थाली में हम Mewa paag को सेट करने वाले हैं। तो उसके लिए एक चम्मच घी डाल के और थाली में अच्छे से फैला लेंगे, इससे नीचे से चिपकता नहीं है। और चीनी का माप हम ड्राई फ्रूट्स के आधा लेंगे, जैसे कि जो पाउडर हमने तैयार किया है उसे आप किसी भी कटोरी बर्तन से माप लें और जितना आपका पाउडर तैयार हुआ है आधा चीनी लें तो Mewa paag आपका बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो यहाँ पे चाशनी भी अब तैयार हो चुकी है। थोड़ा सा केसर का धागा मैंने डाल दिया है। केसर की जगह पे आप इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। और बस ये चाशनी जो है तैयार हो चुकी है। इस तरीके से पलटे पे से हाथ में हम लेंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा करके इस तरीके से फैला के देखेंगे। देखिए तार बन रहा है। तो इसी तरीके की एक तार की चाशनी हमें चाहिए। गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और अब इसमें हम डाल देंगे जो पाउडर हमने तैयार करके रखा है उसको। और ये काम आपको फटाफट से करना है। डालेंगे, उसके बाद इसे हम अच्छे से मिक्स करने के बाद जो थाली हमने तैयार की है उसमें फटाक से डालना है। यदि थोड़ा सा भी लेट होता है तो ये जमने लगती है। तो ये काम आप फटाफट से कर लीजिएगा। मेरा थोड़ा सा लेट हो गया था जिसकी वजह से हल्का सा भरभरा मेरा जो Mewa paag है हो गया था। तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे देखिए इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और बस अब हम इसे थाली में डाल लेंगे। अभी ये बहुत ही गर्म है तो आप पलटे से फैलाएं या फिर एक बर्तन में पानी रखें और हाथों में पानी लगा लगा के इसे आप फैला सकते हैं। उस तरीके से हाथ जलते भी नहीं हैं और अच्छे से हो जाते हैं। देखिए मैं किस तरीके से हाथों से इसे फैला रही हूँ। तो अच्छे से इसे हम जितना मोटा पतला आप रखना चाहते हैं उस तरीके से सेट कर देंगे और ऊपर से जो हमने ड्राई फ्रूट्स बचा के रखे थे उसको भी लगा देंगे। इससे ऊपर से ये दिखने में अच्छा लगता है। हाथों से हल्का हल्का सा दबा देंगे जिससे कि जो ये ड्राई फ्रूट्स है इसमें सेट हो जाएंगे। और अब ये जब हल्का सा गर्म रहे तभी इसे हम कट कर लेंगे तो ये आसानी से कट हो जाता है। तो यहाँ मैंने सेट कर लिया है और अब चाकू से इसे हम कट कर लेंगे। शेप आप अपनी पसंद का बड़ा छोटा रख सकते हैं। थोड़ा सा केसर का धागा मैंने थोड़े से पानी में भिगो कर रख दिया था, उसे हम इस तरीके से इस पर लगा देंगे। इससे जो हमारी मिठाई है दिखने में काफ़ी अच्छी लगती है।
तो यहाँ सारी जो मावा पाक है इस पर मैंने केसर लगा दिया है और अब देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है। और मैं अब आपको निकाल के दिखाती हूँ। बहुत ही बढ़िया ये मावा पाक बनकर तैयार हुआ है। थोड़ा ठंडा होने के बाद ये अपने आप ही निकलने लगता है, आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। देखिए कितना बढ़िया ये बना है। थोड़ा पतला ही मैंने रखा है और देखिए कितनी आसानी से ये टूट रहा है, एकदम मुंह में जाते ही खुल जाने वाला ये मावा पाक बनकर तैयार हुआ है। तो इस Janmashtami आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। छः दिन तक हम Janmashtami मनाते हैं तो उन छः दिनों तक इसे आप भोग लगा सकते हैं। काफ़ी दिनों तक ये ख़राब नहीं होता है। फ्रिज में भी रखने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे ऊपर भी रख सकते हैं। तो कैसी लगी आपको मेरे मावा पाक की रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा, बेल की घंटी को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, जय माता दी।